चुकि सीवान जो है वो बेवसाईयों का हब है और बेवसाई जो होते हैं वो सांत प्रिय होते हैं वो अपना काम करते हैं और उनको जो करना होता है वो वोट के रूप में करते हैं जैसे जैसे चुनाव पास आ रहा है परत्यासियों का दोरा तेज होता दिख रहा है सीवान सहरी छेत्र के सभपती परत्यासी का चुनावी दोरा तेज हो गया है जहां पर लोगों ने खुल कर उनका समर्थन किया और कहा कि इस बार वोट अनुआदा गुपता को ही देंगे आपको बदा देगी दूतिये चरण यानि 20 अक्टूबर को सिवान में चुना होना है जिसको उलेकर सभी परत्यासी डो टू डो लोगों से मिल रहे हैं और उनका अस्रवाद ले रहे हैं तो सुनिए अनुआदा गुपता ने क्या कुछ कहा और दकिन टूला निवासी ने क्या कुछ कहा प्सक्षा नेक्ति कि प्सक्राइब यिदर दकनो कॉता नेक्ति करो प्सक कर्णकि कुछ verdर खें जिसका झाएब कि अज़ावाद क्टा तर थाफशन कि इसका धिझा जब जाएब चालो प्ताव जुब पालो! कि पुल्छा तर्फियों कुछ संपोर्ट रहेगा अगरा सैंपोर्ट रहेगा घृतना परिवार अगरा मुझे हर बर्ग हर जाती के लोगों का समर्थन मिल रहा है और जो समर्थन मिल रहा है उससे मैं काफी उत्साहित हूँ अब हैं लेकिन संभाभ नहीं है तो समभान नहीं हो पा रहे तो और नहीं नहीं जनता लोग खुलकिा नहीं आ रही है अंदर ते पूरा सपोर्ड कर रहा है ऐसा सिवान में जर्चा है आपके लिए चुकि सीवान जो है वो बहुत कुछ किया है उसके लिए का कहते हैं मैं सीवान की जनता से कहूंगे कि चुकि मैं जब नगरपरिशत की चेर्मेन थी उस समय मुझे कुछ राजनितिक अनुभाव नहीं थे लेकिन वो 5 साल और फिर 10 साल मुझे नगरपरिशत में पार्षत के रूप में रहने का मौका मिला है तो लगतार मुझे काफी टाइम नगरपरिशत से ही जुड़े रहने का मौका मिला है तो मैं बहुत कुछ सीखी हूँ, मुझे अगर जनता मौका देती है आज कल खूल के आती नहीं है, यह तो सबको पता है, कुछ अर जनता के महौले ऐसी है तो यह अनुराधा गुपता की जीत रही होगे, अगर जनता इनको मौका दे रही है तो यह अनुराधा गुपता की जीत नहीं है, यह जनता की जीत है महिला है कितने इनके साथ हैं? जो है साथ शवी व्यक्ति को ही नेता करे उपने स्विकार करना चाहिए। बोलती नहीं है जलता और ना बोलेगी। लेकि जिसके हिदय में जो है वो जरूर इसको पूरा करेगा चुकि इनका जो लोगों से मिलने का तरीका है, सिस्टम है कि घर में जाकर सभी माता बैनों से बड़ी प्रेम से और सद्धा से मिलती है और असिरवाद लेती हैं तो हमें लगता है कि सिवान कंडिडेट में इतना साफ सुत्रा चवी अभी कोई नहीं है और इनका जो चवी है इस चवी को देखते हुए जनता भोट करेगी लेकिन बोलेगी नहीं चुकि सिवान का महौ इस तरह से पहले से ही है कि कोई भी वैक्ति अगर कुछ बोलता है तो बहुत बार सोता है कि इसका दुस्परिणाम नहीं हो जाए इसलिए सिवान की जनता बोलना नहीं चाहती है लेकिस साफ शवी की नेता को जरूर पसंद करती है और हमें उमीद है कि दखिन टोला से इनक कपट वाली हिसाब हो जाती है और इस तरह अगर इन्होंने महनत करते रही है अगर पूरे सिवान में पूरे समय तक और ऐसा हमें उमेद है कि आने वाले पांट साल में अगर यह बन भी जाती है तो हमें उमेद है कि कोई भी ऐसा काम नहीं है जो इनके पास कोई लेकर क्या करेंगी कैसे करेंगी हम लोग को उम्मेद है कि इनको बोट जरू मिले मेरा नाम सुभास पताथ लकिन टोला शिवान गायतरी परिवार से रुए